Corona महामारी के कारण कई लोगों को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इस corona कार्यकाल में कई बच्चों ने अपने माता-पिता को खोया है। अब ऐसे ही बच्चे जिनमें पढ़ने की चाह तो है, लेकिन corona काल में उनके माता-पिता की मृत्यु हो जाने से वो शिक्षा ग्रहण करने में असमर्थ है। उनके लिए DDS एकेडमी द्वारा एक नई पहल की शुरुआत की गई है। इस पहल के बारे में DDS के डायरेक्टर अविनाश देशपांडे ने अधिक जानकारी साझा की है।
कहते हैं ज्ञान जो है वो मनुष्य की सबसे बड़ी शक्ति होती है। अ, सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ने के लिए ज्ञान महत्वपूर्ण जिम्मेदारी अदा करता है। लेकिन corona काल में बहुत ऐसे छात्र हैं जिन्होंने अपने माता-पिता को गंवाया है, जिसके कारण एजुकेशन गेन करने में उन्हें कई अ, दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इसी चीज़ को समझते हुए DDS एकेडमी के तौर पे एक अ, अनूठी मुहिम की शुरुआत की गई है, जिसके तहत उन छात्रों को जिन्होंने अपने माता-पिता को corona के का- अ, कार्यकाल में गंवाया है, उनको मुफ्त में शिक- अ, शिक्षा प्रदान की जाएगी। तो आज हमारे साथ है DDS एकेडमी के डायरेक्टर, जो इस बारे में हमें पूरी जानकारी साझा करेंगे।
Thank you. बहुत बार हमने ये सोचा है और ये देखा है, डेढ़ साल में ये देखा है हमने कि बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं, मेधावी छात्र होते हैं और ये होने के बाद भी उनके पापा या मम्मी की डेथ हुई है। बहुत केसेस ऐसे हो गए कि जहां दोनों की भी डेथ हुई है, तो उनके शिक्षा का तो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ सकता है। तो इसके लिए एक हमें भी कोई हमारा एक सामाजिक उत्तरदायित्व होता है, जिसके तहत हमने ये ऐसा निर्णय लिया है कि ऐसे कोई भी स्टूडेंट जिनके माता-पिता का देहांत हुआ है because of corona या फिर किसी एक का हुआ है, वो शिक्षा से दूर न जाए, उनकी शिक्षा पूरी करे, ये जिम्मेदारी हमने ली है। और हमने ऐसा निर्णय लिया है कि ऐसे सब स्टूडेंट की दो साल की जिम्मेदारी आइदर जेई की बोलो या नीट की बोलो हम लेंगे। और मुझे ऐसा लगता है जैसे हमने ऐसा निर्णय लिया है, nagpur में जितने भी क्लासेस है हर क्लास वालों ने ऐसा निर्णय लिया तो एक हमारा भी सोशल का उत-, अ, सोशल उत्तरदायित्व है वही पूरा हो जाएगा। Thank you.
अ, सर, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि किस तरीके से इस मुहिम की, अ, मुहिम के बारे में आपने सोचा, कहाँ से आपको इस बारे में आइडिया आया?
जब कोई स्टूडेंट आता है मिलने के लिए, वो फीस के बारे में बोलता है, तो जब वो कहता है कि सर मुझे नहीं पढ़ना है, जितना मैंने पढ़ लिया उतना पढ़ लिया, तो हम पूछते भी क्या प्रॉब्लम है, तो उसने कहा कि सर पापा की डेथ हुई है, या किसी ने कहा कि मम्मी की डेथ हुई है, और किसी ने कहा घर में कमाने वाला कोई नहीं, तो आपकी फीस कैसे देंगे। तो ऐसा एक स्टूडेंट जब हमारे पास आता है तो हमने सोचा कि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हो सकते हैं, तो पैसे की वजह से उसकी शिक्षा न रुके, समाज में किसी की भी शिक्षा न रुके, इस विचार से हम पहले से ही प्रेरित थे, इसलिए हमने ऐसा सोचा कि चलो एक काम करते हैं, एक निर्णय ही ले लेते, सबके लिए हमने निर्णय ले लिया है।
बहुत अनूठी जो मुहिम है इसका आपने शुभारंभ किया है सर। DDS एकेडमी द्वारा ये जो मुहिम शुरुआत की है, इससे सच में कई जो छात्र हैं जिन्हें पढ़ने की इच्छा है पर आर्थिक तंगी के कारण वो शिक्षा ग्रहण नहीं कर सकते, उन्हें ज़रूर ही भविष्य में मदद होगी। BCN news के लिए कैमरा पर्सन माइकल के साथ दिशा हटवार, BCN news nagpur.